नमस्ते दोस्तों, आपका इस चैनल में स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं फुलके की टुकड़ी। इसके लिए हमने सबसे पहले 5-6 फुलकों को या जितने भी आपके पास बचे हुए फुलके हैं उनको ले लेना है और उनको छोटे छोटे पीस कर देने हैं। हाँ, और उसके बाद हमने आलू को यहाँ छोटे छोटे पीस में कट कर दिया है और साथ ही इसमें कड़ी पत्ता भी वॉश करने के लिए रख दिया है। और अगर आप इमली खाते हो तो इमली को थोड़ी देर डिप करके रख दीजिए ताकि उसको मसल के उसका पानी निकाला जा सके। अगर आप इमली नहीं खाते हैं तो उसमें 1 चम्मच लगभग अमचूर पाउडर या फिर लेमन जूस, आधे लेमन का वो उसमें ऐड कर सकते हैं। और इसमें डालने के लिए जीरा डाल सकते हैं नीचे से, या फिर लहसुन 5-6 कली वो डाल सकते हैं। अभी हमने इतना कर लिया है, ये हमारी प्रिपरेशन है। इसके बाद हम कैसे बनाएंगे वो आपको बताते हैं। चलो, जैसा कि आप देख रहे हैं कुकर को गैस पर रख दिया गया है और इसमें कम से कम 2 से 3 चम्मच खाने वाले, 3-4 चम्मच खाने वाले कुकिंग ऑयल डालते हैं। ये थोड़ा सा तेज गर्म हो जाए तो इसमें ये थोड़ा क्यूमिन सीड डाल दिए हैं और ये लाल होना शुरू हो गए हैं। अब इसमें हम जो हमने कट किए हुए थे आलू वो भी डाल देंगे कड़ी पत्ते के साथ। कड़ी पत्ते चाहें तो आप ऐसे ही डाल सकते हैं या फिर इसके छोटे छोटे पीस करके धनिया की तरह कट करके वैसे डाल सकते हैं। अगर कोई कड़ी पत्ता खाना पसंद नहीं करता है तो इसलिए ऐसे डाल दिए गए हैं ताकि ये कम्प्लीटली निकाले जा सकें खाने के समय, तो इसका टेस्ट आ जाएगा। और जैसा कि आप देख रहे हैं हमने आलू सब डाल दिए हैं। अब इसको हम ऐसे थोड़ा सा घुमाएंगे और इसमें डाल देंगे हम लगभग आधा चम्मच नमक और थोड़ी सी हल्दी। ये डाल के तो हम एक बार फिर से घुमा के इसको 5 मिनट के लिए सिम पे ऐसे रख देंगे, ऊपर से ढक्कन रख के, ताकि इसमें से आलू हल्का गल जाए। ये आप देख रहे हैं 5 मिनट लगभग हो गए हैं। इस बीच हमने यहाँ पे इस पे 4-5 ग्रीन चिल्ली काट ली है। इसके ऊपर चाहें तो आप अपने स्वादानुसार 1-2 जितना मतलब आप तीखा पसंद, स्पाइसी पसंद करते हो उतनी डाल सकते हैं। हमने 4-5 डाल दी हैं, आप अपने स्वादानुसार डाल सकते हैं। क्योंकि आलू अभी ये होने वाला है। बस अब हम इसमें से ये निकाल के इसमें हम फुलके की टुकड़ी ऐड करते जाते हैं। गैस फुल कर देते हैं। हमने यहाँ गैस को फुल कर दिया है और अब इसको हम अच्छे से प्रॉपरली घुमा देंगे। 2 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे, 1 से 1.5 मिनट के लिए। पहले हमने आलू के जितना नमक डाला था, अब हम थोड़ा फुलके का भी नमक डालेंगे, इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे इमली का पानी। इसको ऐसे घुमा देंगे। इसमें अंदाजन लगभग 1 से 5, अब इससे 6 फुलके हैं तो 1 से 1.5 ग्लास पानी डल जाता है। आधा ग्लास इमली का पानी डाल दिया, बाकी लगभग 1 ग्लास हमने सादा पानी इसमें ऐड कर दिया। ये देखिए कुछ इस तरह पानी इस तरह से होना चाहिए। मुझे देखने में इसमें हल्दी थोड़ी सी कम लग रही है, तो इसलिए मैं इसमें अभी हल्दी थोड़ी सी पिंच, 1 पिंच ऐड कर दूंगी ताकि कच्ची ना लगे। अब ये पानी लगभग मुझे लग रहा है कि सही होगा। बस अब हम इसके लिए कुकर का ढक्कन प्रेशर कुकर का बंद कर देते हैं और 2 सीटी लगने का इंतज़ार करते हैं। अब इसको 2 सीटियाँ लगवानी है हमें। ये देखिए रेडी हो गए हमारे फुलके की टुकड़ी और इसका स्वाद खाते समय गरम गरम ही आता है। इसके ऊपर हमने धनिया से गार्निश कर दिया है। ये है हमारे आज की रेसिपी फुल्का टुकड़ी।
आपको हमारी आज की ये वीडियो कैसी लगी उसके लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। नमस्कार।